नमस्कार दोस्तों, FNN News में आपका स्वागत है दोस्तों, नई दिल्ली में हाल ही में संपन्द G20 शिखर संबेलन के संदेश को प्रचारित करने के लिए 450 प्रतिभागियों के साथ 14 दिवसियर रेल यात्रा शुरू हुई थी, जो कि अब दिल्ली में पहुँची है इस यात्रा के प्रतिभागियों में G20 देशों के सत्तर सदश्य सामिल है, अधिकारियों के अनुसार या पहल G20 स्टार्टप के सहयोग से एक गैर सरकारी संगठन जागरती सेवसंस्थान की ओर से की गई है या भारते स्टेट बैंक और सिडवी से समर्थित है इस यात्रा के किरम में दिल्ली में विभिन सत्र और प्रतिष्ठित मंत्रालियों और नौकरशाहों के साथ रोचक चर्चाएं आयवजीत की जाएंगी थिंक टैंक का मारुदर्षन और विशेशगता इस चरण के दोरान यात्रा के पत को आकार देगी और संचालित करेंगी समारों में विभिन प्रतिष्ठाली मंडलियों ने मनमोहक सांस्कृतिक प्रस्तूतियां दी यात्रा के अथितियों में भारत के G20 शेर मिताब कांत और निती आयोग के कारेकारी अधिकारी BVR सुब्रमन्यम शामिल रहे शशांत मनी संस्थापक जागरती यात्रा के अनुसार किसी से प्रेणा मिले की 15 साल पहले आपने रूखे और उससे में सरकार के तरफ से आपको बहुत ज्यादा प्रसाहन नहीं इंडा होगा उस समय नहीं मिला पिछले आज करीब दस साल में काफी मिला है मैं चाहता हूँ कि मेरा ये प्रेणा थी कि मैं एक आर्मी अफसर का लड़का हूँ तो जब मैं भ्रमन करता था पूरे देश भर का कुछ मेरी दिल्चस्पी थी गुमकड़ी के धर्म अपनाने के लिए पुरवांचल से आता हूँ वहां की लोग गुमकड़ हैं तो मैं चाहता हूँ कि हम लोग नवयूकों को प्रिरित करें कि देश में घूमें उसको देखें असली भारत को देखें और उसको द्यमिता से आगे बढ़ाएं तो इसकी प्रेणा पहली मूलता तो मेरे परवरिश से मिली उसके बाद प्रेणा मिली क्योंकि घुमकड़ी का धर्म पुरवांचल का धर्म होता है और तीसरा आपको ये भी मालूम है कि भारत रैड क्लिफ के बाउंडरी से नहीं परभाशित है भारत तो एक संस्कृती से परभाशित है और संस्कृती का प्रचार आदान प्रदान हमारे यायावर ही करते थे तो इसको भी एक महातीस की तरह आप समझिए कि हम लोग हर साल 15 साल से 500 लोग को पूरी ट्रेम ले आते हैं विश्य की सबसे बड़ी रेल यात्रा है और इसमें पांच देशों में अनुकरण हुआ है मेरा पुरा विश्वास है कि Amazon एक यात्रा हम लोग सोच रहे हैं अगले साल करने के लिए ताकि Brazil भी उसकी अध्यक्ष्टा में इसको अनुकरण करे तो G20 के देशों को भी आप चाहेंगे कि इसके साथ जोड़े तो इसका आपका मोटीव है और आपचार है चुम्प जोड़े और अगला क्या करिक्रम आपका हो सकता है इसंदर ने देखे हमारा जो जागरती उद्यम केंद्र है जो कि देवरिया में मैंने खड़ा किया है बहुत विशाल का है वटवरिक्ष है उसकी चाया लगभग 120 फुट की है उसके बगल में 6 एकड़ की जमीन पे हमने एक बहुत बड़ा उद्यम केंद्र खड़ा किया है उसमें कई चीज़े हो रही है उसके आसपास के दस जिले हैं वहाँ पर हम उप केंद्र खड़ा कर रहा है मैं विक्तिकद रूप से सौबलंबी भारत अभियान से जुड़ा हूं यहां पर उसका नीती प्रमुक राश्री तो इस हिसाब से हम लोग किताब के माध्यम से इसकेंद्र के माध्यम से और एक बैनियन बरगत करांती के माध्यम से इसको हम पूरे देश में पहलाना चाहते हैं और बरगत करांती का मतलब क्या है कि पहले हरित करांति होती थी, च्षवेत करांति होती थी, अब हम मानम संताधन को कैसे उरजामान लेके आगे चलें, ताकि हम लोग बर्गत करांती की दौ़ारा हर गाओं, हर शहर, हर जिले में इस प्रकार की उद्ध्यमिता की आप बचरचा करें, उसका एक प्रक्रेयर करे ने मेरा सवाल यह था सर कि पूरे दुनिया में आप G20 के देसों में भी आप अपने कारिकरम का प्रचार पसार करना चाहेगे। अगर हर G20 वेक्ती अपनी देक्षता में ऐसी यात्रा करे तो उसका बीज तो भारत से ही आया है। में उसके आगे मानली इंडोनेशिया में और यूनाइट स्टेट्स में भी जो समान जिलें वहाँ पर उद्देमिता के ऐसे है इसकी करांती भारत से ही शुरू हो। में दो घंटे इसके बैठक करी मेरा पूरा विश्वास है कि इस प्रकार की यात्राएं आने जगह पर होंगी। उसमें जो बर्गत करांती की बात है हमारा वट रिक्ष राश्री रिक्ष है उसी प्रकार जो ब्रेजिल कर राश्री रिक्ष है उसको लेकि हम लोग चलते हैं ताकि समान जिलों में ब्रेजिल में उसके आगे मानली इंडोनेशिया में और यूनाइट स्टेट्स में भी ज और उनका contribution समाज में है, लेकिन entrepreneurship के मामले में उनका अभी जो योगदान है, वो काफी कम है, तो इसको कैसे आप बेहतर करने की अपने लिए आपने लिए, तीन मुद्धे हैं उसमें, एक तो मैंने एक शब्द कोईन किया ता अंग्रेजी में, कि women are balance sheet builders, men are profit and lost people, उसका ये मतल है, कि अगर सौ रुपए आप महिला को देते हैं, तो सौ रुपए में से सौ रुपए वो अपने लड़के की पोशन में, उसकी पोशाक में, उसकी लड़की की पढ़ाई में खर्चा करती है, सौ रुपए बुरा नमाने मर्द लोग, लेकिन अगर चोटे गाउं शहर में भागती है, वो वहीं रहती हैं, अंगत के पैर का दिमा के रखती हैं, सांस्क्रितिक रूप से, समाजी रूप से, आर्थिक रूप से, और तीसरा जो आजिवेशन आया है, जो कि एक तरह से कॉंस्टिटूशन अमेंडमेंट में आया है, उसने ये रेकिनाईस किया है, कि यदि पचास प्रतिशत आबादी, एक साथ मिलके, मर्दों के साथ, ऐसा नहीं कि फुरुश को पीछे हटना है, फुरुश को भी साथ लेके जाना है, इससे मेरे साब से दोनों पैर चलने लगें, कि अंधी जी ने एक बार बोला था, कि इंडिया वॉक्स ऑन वन लेग, ज और आपको पजयान के बहुत खुशी होगी, कि आज इस कारिक्रम में साथ महिलाएं अलग से, दिवरिया से, कुशी नगर से, ट्रेन लेकि यहां पर आ रही हैं, और उनका भी योगदान इस कारिक्रम होगा था कि जब वह वापस जाएंगी, तो देखेंगी कि सशक महिला क के लिए हमने कितना बड़ा प्रोग्राम किया है, बड़े बड़े लोग यहां पर आ रहा है, इसका भी बहुत महत्तु हो रहता है। पर व्यक्ति, कोई ग्राम प्रधान भी है, तो उद्द्यमी हो सकता है, एक तो यह बात कहूंगा, दूसरा नव्यूकों को और नवित्यों को यह कहूंगा, कि आप लोग अपने अपने छेतर के जो अनिक समस्या हैं, उसका समाधान वहीं कर सकते हैं, उद्द्यमिता के यही हमारी मंसा है, यही जागरती की प्रेणा है. मद्ध भारत, अब भारत एक पिरिमिट के आकार का नहीं, जैसे प्रहलाज जी ने कहा था 20 साल पहले, भारत एक बहुत अच्छा हीरा है, सुनाधिकांश लोग न तो बहुत गरीब हैं न बहुत अमीर है, यह पहला मन, दूसरा उसको चमकाने के लिए, उस हीरे को चमकाने के लिए हमें उद्ध्यमिता का मार्क अपनाना पड़ेगा, सरकार अवश्य करेगी और प्राइविट सेक्टर भी करेगे, समाज को उठना पड़ेगा इन दोनों के साथ, तीसरा हम लोग चाहते हैं कि नई आधुनिकता आए, जो वेस्टरन मॉडरनिटी उससे अलग आध शाप छोड़ी है, सतर देशों के प्रतिनिदियों से ही 450 प्रति भ्यागियों के साथ, यात्रा वास्तम में उद्ध्यमियों के वैश्मिक संग को बढ़ावा दे रही है, या विचारों के आदान प्रदान, अनुभव साजा करने और सार्थक संबंद बनाने के लिए गुल स्वागत है, और मैं यह जाता हूँ कि आपका योगदान की काफी रहा है, मैंने जोड़ी बहुत जानकारी आपके बारे में यह करता है, तो लगा कि आपने कला को अपना जीवन समर्पन कर दिया है, इस तरह की बारे मुझे बहुत खुशी है कि कलाकार के नाते, मैं संगी जीजनाटक अकड़मी की चैर्मेन बनी हूँ, और मुझे यह मुका मिला है कि देश के कलाकारों की में सेवा कर सकूँ, और देश की कलाको अलाओं को मैं अपने आपको समर्पित कर सकूँ, इसलिए बहुत सारे कारे करम हम लोग से लीजनाटक अकड़मी से पड़ सौपा गया और एक बहुत बड़ा चलेंज था, वगर बहुत खुशी की बात है, मैं यह कह चाते हूं कि हमने W20 यानि Women 20 में ग्रासरू ट्रेवल विमन से लेके entrepreneur तक और सभी समाज के सभी स्तरों की विमन के साथ बहुत सारी चक्चा विजारना करके एक अच्छा सा कम्यूनी के तयार किया, and we are very lucky कि इस कम्यूनी का सभी declaration, G20 के declaration में हुआ, और महिलाओं के नेतरूत्म के विकास के विशे पर पूरा G20 महक हुटा, और हमारे अधरनी प्रधान मंतरी चीशी नरेंद्र मोदी जी ने, यह जो महिलाओं के नेतरूत्म पर विकास पर पुरा ज देक्लेर किया, जो action speaks louder than only speech, जो कहते है, तो सत्य करके दिखाया, और यह G20 के लिए बहुत ही बड़ी गर्व की बात है, मैं यह पूछना चाहा रहा हूं, कि आपको जब कला के छेत्र में थी, तो आपको क्या मोटिवेट किया जागरुती मंच के साथ रहने की? मेरा और जागरुती मंच का नाता याने की शाशांक के साथ का नाता बहुत पुराना है, जब वो लंडन रहा करते थे, तब से मैं उनके साथ जुड़ी हूई हूँ, और एक आर्टिस्ट करके हम उनकी बीवी जो है गवरी, वो भी एक कथक बुते आंगना है, मैं और गव बहुत सारे अलग-अलग विशे लेकर जागरुती यात्रा हुआ करती है, और इस साल ये जागरुती G20, स्टार्टप 20 यात्रा का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें मैलाओं की नेतरुत्म पर विकास विशे पर कार्यक्रम आयोजित किये जा रहा है, और मुझे बहुत ही आनन्द और गर्व महसूस हो रहा है कि कम से कम साथ इंटरनेशनल यात्री इसमें जुड़े हुए है, जो कि G20 के सदस्या है, G20 कंट्री के सदस्या है, वो है US, Italy, Germany, France, etc. देशों से आयोए, बहुत सारे यात्री इसमें सम्मिली थे, और एक विशे खासियत ये भी है, आगे आई है, यात्रा में सम्मिलित हो गई है, तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है, और जागुरूति के अभियान के, इस जागुरूति यात्रा के अभियान के संसापक स्रीशाचांक मनी को बढ़ाई देना चाती हूँ, कंगरुचिलेट करना चाती हूँ, पर दिस व पाध्यम से परतिभागियों को अंतराष्टिय स्टार्ट अप पारिस्तिती की तंत्र, समाविश्री पर्थाओं और नेटवर्किंग के बारे में जानकारी प्राप्त होगी, तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये निउस हमें कमेंट करके बताएं, साथी लाइक और श केर भी करें